काउ मिल्क के उपर देखिए एक तो मिल्क और डेरी प्रोड़क्स वैसी बॉडी विल्डिंग इंडस्ट्री में बदनाम है उपर से कुछ लोग इसे और बदनाम करने पे लगे हुए पिछले कुछ टाइम से मेरे यूट्यूब चैनल पे और मेरे इंस्टाग्राम प्लाटफॉर्म पे लोग मुझे से क्वेशन पूछ रहे हैं कि सर क्या दूद और डेरी प्रोड़क्स ही एक मात्र ऐसा रीजन है जिसकी वज़े से हम फैट लॉस नहीं कर पा रहे हैं तो ऐसे मेरे पास आ रहे हैं सबसे पहले मैं आप लोगों को एक अडवाइस देना चाहूंगा देखिए यूट्यूब पे आप किसी की भी बात का भरोसा ना माने इन फैक्ट मेरी भी बात का भरोसा आप ना माने अगर आप वो किसी चीज़ पर यकीन करना है तो वह है साइंटिफ क्योंकि जो साइंटिफिक रिसेर्चेस होती है ना वो कभी जूट नहीं बूलती और completely अनबाइस रहती है इसी लिए आज के वीडियो में मैं आप लोगों को तीन पॉइंट्स के थुरू तीन साइंटिफिक रिसेर्चेस के पॉइंट के थुरू ये एक्स्प्लेइन करू जिसे हैं वे प्रोटीन और केसीन प्रोटीन बोलते हैं अभी इन दोनों प्रोटीन के मदद से आपके बॉड़ी में लीन मसल मास की ग्रोथ होती है इंस्टेड ऑफ फैट मास जर्नल ऑफ इंटरनाशनल सुईटी ऑफ स्पोर्स नूट्रिशन में साफ साफ दिखा गया है क वो लोग जो लोग फुल फैट काव मिल्क पीते थे उनमें मसल प्रोटीन सिंथेस बढ़ा है जिसकी वज़य से नेट मसल प्रोटीन बैलेंस में इंप्रूब्मेंट पाया गया है और आप में जादा मसल हाइपर ट्रॉफी हुई है इसी के साथ साथ यूरोपियन जर्नल स्ट्रीनिकल नूट्रीशन में भी ऐसा पाया गया है कि अगर आप फुल फैट काव मिल्क को रेजिस्टेंस ट्रेनिंग के साथ कमबाइन करते हैं तो आप में ग्लाइकोजन री सिंथेस, री हाइडरेशन, मसल सोरनेस मेनेजमेंट और मसल मास ऑप्तिमाइजेशन हुआ है ठीक है तो पहला पॉइंट से हमें ये क्लियर है कि हाँ काव मिल्क पीने से हमारे बौडी में लीन मसल मास बढ़ता है अब बात करते हैं दूसरे पॉइंट के बारे में जिसको लेके मैक्समम लोग कन्फ्यूज हैं और वो है कि क्या काव मिल्क से आप में फैट लॉस होता है कि नहीं तो सबसे पहले आप यहां एक चीज समझे कि फुल फैट काव मिल्क में जो प्रोटीन और फैट होता है वो आप में फुलनेस की फीलिंग लाता है प्लीज अंडस्टैंड अगर आप अपने डाइट में कोई भी ऐसा फूड इंक्लूड करते हैं जो आपके सटि जो की रिसर्च का गोल्ड स्टैंडर है उसमें मौजूद एक मेटा अनिलिसिस के अकॉर्डिंग अगर आप एक कैलरी रिस्ट्रिक्टड डाइट फॉलो कर रहे हैं और उसमें फुल फैट मिल्क इंक्लूड कर रहे हैं तो यह आप में फैट लॉस तो करता ही है पर फैट मिल्क आपमें अब्डॉमिनल उबेसिटी के रिस्को को गोटाता है अगर आम बात करें नमबर्स की तो ऐसा देखा गया है कि वह में जो लोग फैट एट मिल्क पीते थे उन में अब्डॉमिनल उबेसिटी 48% से decrease हुई है, मतलब abdominal obesity का risk 48% से decrease हुआ है, जबकि women, जो लोग low fat dairy products consume करते थे, उनमें abdominal obesity के risk 53% से बढ़े हैं, बात करें women की, तो एक large study इसमें more than 18,400 women को include किया गया, उसमें ये पाया गया कि वो women, जो लोग full fat milk include करते थे अपने diet में, वो लोग healthy weight maintain कर पाये हैं, as compare to वो women, जो लोग low fat या zero fat milk अपने diet में include करते थे, तो काईस, fat loss को लेकि आप एकदम clear रहिए, कि milk is very beneficial not even for fat loss, और also for muscle gain, तीसरा point और बहुत ही ध्यान दे सुनियागा guys, देखिए, जो health और fitness होती है, वो सिर्फ muscle बनाना, apps बनाना और fat को कम करना नहीं होता है, वलकि इससे आगे भी बहुत सारी चीजे आती हैं, health और fitness industry में, देखिए guys, एक study में ऐसा पाया गया है, जिसमें अठारा सो, याने 1800 से भी जादा participants को लिया गया था, उसमें ऐसा पाया गया है कि, वो participants, जो लोग full fat milk पीते थे, उनमें 59% metabolic syndrome कम डेवलप हुए हैं as compared to उन participants के, जो लोग milk को अपने diet में include नहीं करते थे, metabolic syndrome याने की, type 2 diabetes, high triglyceride level, abdominal obesity, ठीके, heart disease, तो 59% participants, जो लोग full fat milk को अपने diet में include करते थे, उनमें ये metabolic syndrome कम डेवलप हुए हैं, तो guys, at the end, मैं आप लोगों सिर्फ इतना कहना चाहूँगा कि as a certified nutritionist, मैं evidence-based nutritional recommendations को मानता हूँ, और उनहीं को आप लोगों के सामने present करता हूँ, ताकि आप लोग एक healthy life जी सके, मेरी research और मेरे nutrition course के अनुसार, milk के बहुत सारे benefits हैं, जो मैं आप लोगों को clearly बता चुका हूँ, तो guys, अगर आप लोग vegan नहीं हैं या lactose intolerant नहीं हैं, तो full fat milk को अपने diet में include करें, और एक चीज और, saturated fat myth के उपर, dietary cholesterol myth के ऊपर, मैं एक बहुत ही detailed video बना चुका हूँ, जिन में इन myths को बहुत अच्छी तरह की से बस्ट किया हूँ, उनके thumbnails आप लोगों को मेरे screen पर दिख रहे होंगे, अगर आप लोगों को वो वीडियो देखने हैं, तो description box में उसके link है, आप जाएए अपना concept clear करिये और ये फालतु के so-called gurus के बातों में आना बंद करिये, मिलता हूँ आप लोगों से अगले वीडियो में, till then be healthy, take care and चेश